फाइनली बॉलीवुड के one of the action star यानी सुपरस्टार sunny Deol की फिल्म Gadar 2 को आज रिलीज हुए बॉक्स ऑफिस पर चौंतीस दिन पूरे हो चुके हैं, तो वही पच्चीसवें दिन के रनिंग में थिएटर्स में चल रही है और फिल्म लगातार बॉक्स ऑफिस पर ताबड़तोड़ कलेक्शन करती जा रही है। जी हां, हम बात करने वाले हैं Gadar 2 Movie के अब तक के यानी टोटल पच्चीस दिनों के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में। वही पठान फिल्म का हिंदी वर्जन का लाइफ टाइम कलेक्शन का रिकॉर्ड ब्रेक करने के लिए गदर टू को और कितनी कमाई करनी होगी, ये आज हम जानने वाले हैं। तो जैसे कि आप सभी जानते ही हैं कि गदर टू साल दो हज़ार एक की गदर एक प्रेम कथा का दूसरा सीक्वल है, जो कि लगभग बाईस सालों के बाद हमारे सामने गदर एक प्रेम कथा का दूसरा सीक्वल है। और वाकई में इस फिल्म को ऑडियंस का जबरदस्त रिस्पांस मिला, क्योंकि आप तो जानते ही हैं कि साल दो हज़ार एक में किसी ऑडियंस ने सोचा भी नहीं होगा कि गदर एक प्रेम कथा का दूसरा सीक्वल भी हमें देखने को मिलेगा। ये तो डायरेक्टर को खुद को भी पता नहीं था कि गदर एक प्रेम कथा का दूसरा सीक्वल बनने वाला है, लेकिन अचानक इस मूवी का प्लान बना और आज से लगभग दो साल पहले इस मूवी का अनाउंसमेंट किया गया था और तब से ही ऑडियंस इस फिल्म को लेकर काफी ज्यादा एक्साइटेड थी, क्योंकि आप तो जानते ही हैं कि गदर एक प्रेम कथा में सनी पाजी का लुक इतना जबरदस्त देखने को मिला है, तो आप खुद ही सोचिए कि गदर टू में कितना जबरदस्त देखने को मिला होगा। और ऐसा ही हुआ। जी हाँ, जितनी भी ऑडियंस इस फिल्म को देखकर थिएटर्स के बाहर निकलती तो फिल्म की कहानी, क्लाइमैक्स और सनी पाजी के एक्टिंग और परफॉर्मेंस की तारीफ करते नहीं थकते। और इतना ही नहीं, ये बॉलीवुड की पहली फिल्म है जो कि कम बजट में पाँच सौ करोड़ रुपए का आंकड़ा तय कर लिया, और वो भी कम समय में। जी हाँ, बताते चले कि गदर टू को पाँच सौ करोड़ रुपए के क्लब में शामिल होने में सिर्फ चौबीस दिन का समय लगा, तो वही पठान को भी लगभग अट्ठाईस दिन का समय लगा था और बाहुबली टू को तो लगभग बत्तीस दिन लगे थे। और इतना ही नहीं, जहां पठान को ढाई सौ करोड़ रुपए के बजट में बनाया गया था, तो वही बाहुबली टू को लगभग दो सौ करोड़ रुपए के बजट में बनाया गया था, लेकिन गदर टू को केवल अस्सी करोड़ रुपए के स्मॉल बजट में बनाया गया और इतना जबरदस्त कलेक्शन कर दिखाया कि बॉलीवुड की आज तक किसी भी फिल्म ने नहीं किया होगा। जहां हिंदी वर्जन के कलेक्शन के मामले में भी फिल्म ने बॉलीवुड के लगभग सारे रिकॉर्ड तोड़ दिया। अब एक केवल पठान बाकी है, जिसके बाद गदर टू सबसे ज्यादा कलेक्शन करने वाली बॉलीवुड की पहले नंबर की फिल्म बन जाएगी। हालांकि जवान गदर टू का रिकॉर्ड ब्रेक कर देगी, क्योंकि जवान फिल्म भी इस वक्त सिनेमाघरों में जोरों शोरों से चल रही है। लेकिन दूसरे नंबर की अगर बॉलीवुड की सबसे ज्यादा कलेक्शन करने वाली अगर फिल्म कोई होगी तो वो होगी गदर टू। जी हाँ, बताते चले कि इस फिल्म में सुपरस्टार sunny Deol के साथ अमीषा पटेल और उत्कर्ष शर्मा लीड रोल में दिखाई देते हैं और इन तीनों ही एक्टर्स की एक्टिंग और परफॉर्मेंस, वही फिल्म की कहानी और क्लाइमैक्स एकदम एडवांस लेवल की होने की वजह से ऑडियंस और क्रिएटिव्स दोनों की तरफ से फिल्म को पॉजिटिव रिस्पांस मिला और फिल्म लगातार बॉक्स ऑफिस पर ताबड़तोड़ कलेक्शन करने लगी है। अगर बात की जाए फिल्म के पच्चीस दिनों की टोटल इंडियन और world wide box office collection को लेकर, तो बता दें कि पहले ही दिन ऑल ओवर इंडिया से लगभग चालीस करोड़ दस लाख रुपए से ओपनिंग ली थी। जहां समझिए तो फिल्म ने पहले ही दिन ब्रह्मास्त्र, संजू, सुल्तान और धूम थ्री जैसी बड़ी ब्लॉकबस्टर फिल्मों का ओपनिंग डे का रिकॉर्ड ब्रेक कर दिया था। और इसी तरह फिल्म लगातार बॉक्स ऑफिस पर अपनी धुआंधार कलेक्शन जारी रखी और फिल्म ने अपनी शुरुआती बत्तीस दिनों में ही ऑल ओवर इंडिया से लगभग पाँच सौ पंद्रह करोड़ अट्ठावन लाख रुपए तक के कलेक्शन कर चुकी थी। तो वही तैंतीसवें और चौंतीसवें दिन भी ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर अपनी ताबड़तोड़ कमाई जारी रखी और फिल्म ने जहां अपने तैंतीसवें दिन लगभग पचास लाख रुपए की शानदार कलेक्शन कर दिखाई, तो वही चौंतीसवें दिन भी फिल्म ने लगभग पचास लाख रुपए कमा डाले। और इसी के साथ फिल्म की चौंतीस दिनों की टोटल इंडियन नेट कलेक्शन लगभग पाँच सौ सोलह करोड़ अट्ठावन लाख रुपए के देखने को मिली। चौंतीस दिनों में फिल्म ने वर्ल्ड वाइड कलेक्शन के मामले में लगभग छह सौ पचहत्तर करोड़ पंद्रह लाख रुपए तक के कलेक्शन कर चुकी है। बात कर लेते हैं फिल्म की आज की यानी कि पच्चीसवें दिन की कलेक्शन को लेकर, तो बता दें कि आज भी इस फिल्म को ऑडियंस का जबरदस्त रिस्पांस मिल रहा है। हालांकि आप तो जानती ही है आज वर्किंग डे होने की वजह से इतना जबरदस्त कलेक्शन तो करेगा नहीं, लेकिन बता दें कि आज थोड़ा बहुत उछाल देखने को मिल रहा है। यहाँ बताते चले कि मॉर्निंग शो में फिल्म की ऑक्यूपेंसी रेट लगभग उन्नीस परसेंट के बीच देखने को मिली है, तो वही रात के शो की फिल्म की ऑक्यूपेंसी रेट रिपोर्ट के मुताबिक लगभग तीस परसेंट से भी ज्यादा देखने को मिल सकती है। इसे अभी तक की मिली रिपोर्ट के माने ये फिल्म आज के दिन ऑल ओवर इंडिया से लगभग पचपन लाख रुपए तक का कलेक्शन करती दिखाई दे सकती है। और इसी के साथ फिल्म की पच्चीस दिनों की टोटल इंडियन नेट कलेक्शन लगभग पाँच सौ सत्रह करोड़ तेरह लाख रुपए के अराउंड देखने को मिल सकती है। तो वही पच्चीस दिनों की दुनिया भर से हुई कलेक्शन लगभग छह सौ पचहत्तर करोड़ अस्सी लाख रुपए के आसपास देखने को मिल सकती है। अब अब बात कर लेते हैं कि पठान फिल्म का हिंदी वर्जन का लाइफ टाइम कलेक्शन का रिकॉर्ड बीट करने के लिए Gadar 2 को और कितना कमाना होगा। तो आप देख सकते हो कि आज की कलेक्शन यानी लगभग पच्चीस दिनों की कलेक्शन के साथ ही फिल्मों की टोटल इंडियन नेट कलेक्शन जो है वे लगभग पाँच सौ सत्रह करोड़ रुपए से भी ज्यादा की देखने को मिल रही है। और पठान का रिकॉर्ड तोड़ने के लिए Gadar 2 को कम से कम पाँच सौ पच्चीस करोड़ रुपए की लाइफ टाइम नेट कलेक्शन करनी होगी। और अभी भी फिल्मों को पठान का रिकॉर्ड तोड़ने के लिए कम से कम आठ करोड़ रुपए की नेट कलेक्शन करनी होगी। बाकी आपको क्या लगता है, क्या Gadar two film Pathaan film के लाइफ टाइम रिकॉर्ड को तोड़ पाएगी? हमें अपनी राय कमेंट में जरूर बताएं। बाकी फिल्मों से रिलेटेड ऐसी ही अपडेट पाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें।